27 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चित्रकूट आ रहे हैं और तुलसी पीठ भी आएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए पद्म विभूषण जगत गुरु श्री rambhadracharya जी हैं। जगत गुरु जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आशीर्वाद लेने आ रहे हैं, आशीर्वाद मिलेगा उन्हें?
पूर्ण आशीर्वाद मिलेगा, वो मेरे मित्र भी हैं,
जी
आशीर्वाद भी मिलेगा और 2024 में विजयी होने का प्रसाद भी मिलेगा।
जी। राम मंदिर आकार ले रहा है, सदियों से ये लड़ाई चल रही थी, अब जाकर आर, आकार ले रहा है राम मंदिर। कितनी भूमिका मानते हैं आप मोदी सरकार की या मोदी जी की?
बहुत अच्छी भूमिका मानते हैं, पर न्यायालय का कार्य था, उसमें हस्ता सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता,
जी, जी,
उसमें तो गवाहों गवाहियों होती हैं, तथ्य प्रस्तुत किए जाते हैं।
जी,
मैंने स्वयं इतने अकाट्य तथ्य प्रस्तुत किए थे कि उसने निर्णय की दिशा बदल दी।
जी, जी,
मैंने 441 प्रमाण दिए थे
जी,
और खुदाई हुई तो 437 स्पष्ट निकले, केवल 4 प्रमाण अस्पष्ट थे।
जी,
और मोदी की मोदी, मोदी सरकार की भूमिका ये थी कि इतना बड़ा निर्णय आया और किसी प्रकार का विपक्षियों का आक्रमण नहीं हुआ, विदेशियों का आक्रमण नहीं हुआ, शांत से निपट गया।
जी, जी,
मोदी जी ने शिलान्यास भी, भूमि पूजन किया तब भी मैं था।
जी,
इस बार अब रामलला जी गर्भ में प्रवेश, गर्भगृह में प्रवेश करेंगे तभी मैं रहूंगा, मोदी जी रहेंगे।
जी, जी,
उसी समय अयोध्या में मेरा अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है जो 9 दिन तक चलेगा।
जी, जी,
1008 कुंडी हनुमान महायज्ञ होगा और 22 तारीख को इसका उद्घाटन, गर्भगृह में भगवान प्रवेश करेंगे तो वहां भी मोदी जी होंगे और मेरे उत्सव में भी मोदी जी होंगे।
जी। अब राम मंदिर का सपना संतों का पूरा हो रहा है, 2024 में या पूरी तरह से आकार भी ले लेगा, आम जनता को समर्पित हो जाएगा। इसके बाद नंबर किसका? काशी मथुरा?
निश्चित अल्फाबेटिक क्रम अक्षरानुसार होगा, पहले काशी फिर मथुरा।
जी जी। लेकिन आ, मामला वो भी कोर्ट में चला गया है, ज्ञानवापी मस्जिद का मामला या, या हम कहें ज्ञानवापी का मामला।
हाँ, चला गया तो फिर हम जैसे हमको हमने अयोध्या मंदिर में गवाही दी थी, उसी बार सर कोर्ट मुझे बुलाएगा तो मैं वहां भी गवाही दूंगा।
जी जी जी, ऐसा ना हो फिर ये मामला सदियों चले।
नहीं चलेगा,
जी,
सदियों नहीं चलेगा। अच्छी यदि अच्छा साक्ष्य प्रस्तुत किया जाए निर्णय बहुत जल्दी हो जाता है।
जी जी। मोदी सरकार को लेकर आपको लगता है अभी कुछ और ऐसे काम जो होने बाकी हैं?
हाँ, अभी बहुत काम बाकी है, बहुत काम तो हो चुके कि जैसे 370 धारा मिट गई और पैंतीस से चला गया और ट्रिपल तलाक की प्रथा समाप्त हो गई और नारी नारी शक्ति बंधन अधिनियम आ गया, महिला आरक्षण विधेयक,
जी, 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 जी
उसी प्रकार अभी रामचरितमानस को राष्ट्र ग्रंथ होना है, हिंदी को राष्ट्रीय राष्ट्रभाषा होनी है और गौ माता को राष्ट्र धरोहर होनी है और विकसित भारत होना है।
जी जी जी
इसमें इसमें भी मोदी सरकार की अब बहुत आवश्यकता है।
जी। एक मसला समान आचार संहिता लगातार चर्चाओं में है।
वो समान नागरिक क्षमता होनी चाहिए और जनसंख्या नियंत्रण भी सम होना चाहिए।
जी जी
ये नहीं कि कहीं 25-25 पैदा करें और कहीं दो ही पैदा करें, ऐसा नहीं होगा।
जी। आ, लेकिन विपक्ष तो तैयार बैठा है, तमाम संग, तमाम जो दल हैं वो एक साथ आ गए हैं इंडिया गठबंधन के नाम पे, वो कहते हैं मोदी जी को दोबारा आने ही नहीं देंगे।
वो लेट लेट देम वर्क, उन्हें भौंकने दीजिए।
जी। तो एक और वो नया मुद्दा लेकर आए हैं जाति जनगणना का। क्या नहीं लगता आपको कि जाति जनगणना से फिर जो हिंदू या सनातन एकजुट हो रहा था वो फिर जातियों में बट जाएगा?
नहीं, विभाजन हो गई, हम हम केंद्र में नहीं होने देंगे, ये नहीं होने देंगे।
जी।
दुर्भाग्य
संत समाज क्या इस जाति जनगणना के खिलाफ रहेगा?
पूर्ण खिलाफ रहेगा।
जी। अच्छा, उत्तर प्रदेश का हम जिक्र करें, योगी आदित्यनाथ जी की अक्सर आप तारीफ करते हैं, क्या आप उनके शासन में आपको खूबियां नजर आती हैं, भविष्य क्या देखते हैं?
अच्छा अच्छे हैं, मेरे छोटे भाई हैं, अच्छे लग रहे हैं।
जी। एक दौर था जब उन्हें सत्ता सौंपी जा रही थी, तब कहा जा रहा था, एक शंकाएं थी लोगों के जहन में कि क्या भगवाधारी शासन चला पाएगा, वो धारणाएं बदली हैं।
बहुत बदले, भगवाधारी ही शासन चला सकता है।
जी। यानी ऐसे प्रयोग अभी और होते रहने चाहिए।
शिवाजी से हो रहा है,
जी बिल्कुल। मध्य प्रदेश का जिक्र कर लेते हैं। आप भोपाल आए थे, आपने शिवराज जी को आशीर्वाद दिया था मुख्यमंत्री बनने का, दोबारा सरकार बनाने का, लेकिन अभी तक तो वहां बीजेपी चेहरा ही तय नहीं कर पाई।
वो हो जाएगा, चेहरे तो हैं और भले सीटें कम मिले पर जीतेगी भी बीजेपी ही, सरकार जी बीजेपी बनाएगी।
जी जी। तो आशीर्वाद किसको मिलेगा फिर वहां पर?
तो मेरा आशीर्वाद तो निरंतर बीजेपी को रहता ही है।
जी जी बिल्कुल, ये ये बड़ी बात है। अच्छा, एक छोटा सा मसला और भी है, इजराइल और गाजा में युद्ध चल रहा है, लेकिन हमारे यहाँ एक उत्तर प्रदेश के सांसद हैं इमरान प्रतापगढ़ी, वो अभी भी आतंकी संगठन गाजा के साथ खड़े होते हैं।
उनका दुर्भाग्य है,
जी। आपको लगता है एक तबका जो है उसे कम से कम देश की बात करनी चाहिए?
तो दुर्भाग्य है उनका, विनाश काले विपरीत बुद्धि
जी। तो कल मोदी आएंगे 27 अक्टूबर को। आखिरी प्रश्न है मेरा आपसे, जीत का 2024 का आशीर्वाद मोदी जी को मिलने जा रहा है?
निश्चित।
जी। तो हमारे साथ थे पद्म विभूषण जगत गुरु श्री rambhadracharya जी। तो कल प्रधानमंत्री मोदी विशेष तौर से आएंगे आशीर्वाद लेने, और आशीर्वाद के तौर पर 2024 की जीत का आशीर्वाद pm modi को जगत गुरु से मिलने जा रहा है। कैमरामैन खिलान सिंह के साथ प्रशांत कटारे, News18।